तो HIV और AIDS क्या एक है या अलग लग ये बहुत बड़ा सवाल है और बहुत सारे लोग तो इसको एक ही मानते हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं है ये दोनों चीजे अलग लग है HIV और AIDS अलग है AIDS हर इंसान को नहीं हो सकता और AIDS उसी को होगा जिसको पहले HIV हो चुका है लेकिन सबसे ब AIDS होती है HIV एक वाइरस है AIDS एक बिमारी है जब HIV वाइरस अपने शरीर में जाएगा और हमारी जो रोक पर तीरो तक चमता है यानि कि वाइट बलड सेल पे वो हमला करता है और वाइट सेल को जब वो बरबाद करने लग जाता है आपकी नॉर्मल बासा में मैं आपको समझा र करता है वाइरल लोड का लेवल हाई करता है उसके बाद चांसे एड्स की तरफ चले जाते है एड्स रोक जब अपने शरीर में हो जाता है तो समझ जाएए आप इस कंडिशन में हैं सबसे मलब भयानक कि शरीर में आपके अंदर रोक परती रोद्वक चमता जब नश्ट हो बना के आपको यही समझाना चाहता हूं कि HIV वाइरस अलग चीज़ है और एड्स बीमारी अलग चीज़ है यहनि कि HIV और एड्स एक दूसरे से जुड़े वे हैं लेकिन अलग लग तरीके से HIV वाइरस है और यहां एड्स एक बीमारी है जब HIV वाइरस ज़्यादा शरीर को ख है मैंने बहुत सारे आपको बताया है कि शरीर में आपके जब हैसाई वाइरस एस्टिडी रोग है रहने कि थ्रूबी आपको मिल सकता अगर बच्पन से है तो वह अलग बात है ओके तो एचाई वाइरस आपके शरीर में गया है इम्मुटी को खतम करता है फिर आपके एड्स के रूप में बदल जाता है वहर किसी में एचाई जो पोजीटिव आते हैं वहर किसी के यह एड्स में नही नहीं बदलता है इस चीज का ध्यान रखना है और अगर आपको ज़्यादा इलाज की जान करीचे तो आप हमें इस नंबर पर संप्रक कर सकते हैं